हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Abiha Intikhab, आपके अपने यूट्यूब चैनल Abiha Classes सफलता की सोच में आपका स्वागत है। तो हम पढ़ रहे हैं भारत की राज व्यवस्था, जो एम लक्ष्मीकांत की लिखी हुई बुक है। तो इस बुक के हमने दो चैप्टर कंप्लीट कर लिए हैं और आज हम इस बुक का थर्ड चैप्टर पढ़ने वाले हैं। हमने संविधान सभा का निर्माण पढ़ लिया है, सेकंड चैप्टर जो कि है, और फर्स्ट चैप्टर हमने संवैधानिक पृष्ठभूमि जो हमने पढ़, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि वो हमने पढ़ ली है। आज हम थर्ड चैप्टर पढ़ेंगे, संविधान की प्रमुख विशेषताएं। ये वेरी इंपॉर्टेंट चैप्टर है। देखिए, इंपॉर्टेंट चैप्टर फर्स्ट और सेकंड चैप्टर भी थे, लेकिन इस चैप्टर से अगर हम बात करते हैं तो संविधान सभा के बारे में जो हमने पढ़ा था, अब हम विशेषताएं पढ़ेंगे। इसमें हम अनुच्छेद के बारे में पढ़ेंगे, इसमें हम भाग पढ़ेंगे, इसमें हम अनुसूचियां पढ़ेंगे। जैसे कि मैंने आपको सेकंड चैप्टर में बताया था कि हमारी, हमारा जब संविधान लिखा गया तो हमारी अनुसूचियां केवल आठ थीं, लेकिन बाद में संशोधन के थ्रू इसको बारह किया गया। अनुच्छेद हमारे तीन सौ पंचानवे थे, लेकिन उसमें क ख ग यानी ए बी के तहत कुछ और भी पॉइंट्स जोड़े गए। तो इन सब बातों को हम पढ़ते हुए चलेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, टाइम ना वेस्ट करते हुए, संविधान की प्रमुख विशेषताएं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जिन बच्चों के पास ये बुक नहीं है वो परेशान ना हो, क्योंकि मैं PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, जहां से आप PDF के थ्रू पढ़ सकते हैं और आपके पास कंप्लीट नोट्स होगी PDF के माध्यम से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं संविधान की विशेषताएं। सबसे लंबा लिखित संविधान सबसे पहली विशेषता है हमारी है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि विश्व में सबसे लंबा संविधान किसका है और लिखित संविधान है, तो वो अमेरिका का है। संविधान को दो वर्गों में विभाजित किया जाता है, लिखित है जैसे अमेरिकी संविधान और अलिखित जैसे ब्रिटेन का संविधान। ठीक है, भारत का संविधान विश्व का सबसे लंबा लिखित संविधान है। लंबा लिखित संविधान है, लेकिन सबसे लंबा संविधान की अगर हम बात करते हैं तो अमेरिकी संविधान है जो सबसे पहला संविधान बना था। और अमेरिकी संविधान में एक और पॉइंट है कि विश्व में कौन सा ऐसा संविधान है जिसमें औरतों को वोट देने का राइट है, तो वो पहला ऐसा संविधान बनाया था अमेरिकन्स ने जिसमें औरतों को वोट देने के राइट्स हैं। ठीक है, तो सबसे लंबा और लिखित संविधान है। अब बात कर लेते हैं भारत के संविधान को विस्तृत बनाने के पीछे निम्न चार कारण हैं। पहला है भौगोलिक कारण, भारत का विस्तार और विविधता, ऐतिहासिक। पहला पॉइंट है भौगोलिक कारण, भारत का विस्तार और विविधता। देखिए, अगर हम बात करते हैं कि भारत का संविधान जो है, लिखित संविधान होने की क्या वजह है कि भारत का इतना लंबा लिखित संविधान है, क्योंकि देखिए हमारा भौगोलिक आकार बहुत बड़ा बड़ा है, भारत का विस्तार काफ़ी ज़्यादा है। और मैं अगर विविधता की बात करूं, विविधता का मतलब है कि यहाँ पे बहुत से जाति, धर्म, राज्य, भाषाएं अलग-अलग होने के कारण भी हमारा संविधान काफ़ी लंबा है, क्योंकि संविधान में सबके बारे में हर एक पॉइंट है।
कोई भी जाति, कोई भी वर्ग छोड़ा नहीं गया है। ऐतिहासिक इसके उदाहरण के रूप में भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रभाव को देखा जा सकता है। यह अधिनियम बहुत ही विस्तृत था। अगर हम कहें कि अगर क्रिटिसाइज़ किया जाता है भारत के संविधान को तो ये भी कहा जाता है कि उन्नीस के पैंतीस के अधिनियम के बिल्कुल कार्बन कॉपी, और लेकिन ये सही भी है, मैं क्रिटिसिज्म के दृष्टिकोण से इसे नहीं कहती, लेकिन बहुत से पॉइंट्स जो 1935 के संविधान अधिनियम में है उसे भारत के संविधान में जोड़ा गया है। आगे देख सकते हैं जम्मू कश्मीर को छोड़कर केंद्र और राज्यों के लिए एकल संविधान, लेकिन अब ऐसा नहीं है, जम्मू कश्मीर में भी वही संविधान लागू होगा। कुछ स्पेशल इफेक्ट्स के तहत इसे दिया गया था जम्मू कश्मीर को, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आगे देख सकते हैं क्योंकि 370 का संशोधन हुआ था तो उसके तहत जम्मू कश्मीर भी भारत का अहम हिस्सा है, तो इसलिए ये भी संविधान के दायरे में ही आता है। संविधान सभा में कानून विशेषज्ञों का प्रभुत्व, ठीक है। अब आगे देख सकते हैं विभिन्न स्रोतों से विहित ये विशेषताएं हैं। भारत के संविधान ने अपने अधिकृत उपबंध विश्व के कई देशों के संविधानों और भारत शासन अधिनियम 1935 के उपबंधों से लिए हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने गर्व के साथ घोषणा की थी कि भारत के संविधान का निर्माण विश्व के विभिन्न संविधानों को छानने के बाद किया गया है। देखिए ये बहुत अच्छे पॉइंट्स हैं यहाँ पे कि हमने जो भी चीज़ें किसी अगर दूसरे के कॉन्स्टिट्यूशन से ली हैं, उसको अपने कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ी हैं, तो विश्व का संविधान छानने के बाद यानी कि पूरी तरीके से एक जो प्योरिटी आती है वो हमारे संविधान में आती है, क्योंकि हमने बहुत से देशों के संविधान को पढ़ के उसके बाद डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान को की प्रारूप समिति के तहत प्रारूप तैयार किया था। अब आगे देख सकते हैं कि संविधान का अधिकांश ढांचा हिस्सा भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया, जैसा कि मैंने पहले ही बताया आपको। संविधान का दार्शनिक भाग मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत क्रमशः अमेरिका और आयरलैंड से प्रेरित है। संविधान के अन्य प्रावधान कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, यूएसआर जो कि अब रूस है, फ्रांस, दक्षिण अफ्रीका, जापान इत्यादि देशों के से लिए गए हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं कि भारत के संविधान पर सबसे बड़ा प्रभाव है और भौतिक सामग्री का स्रोत भारत सरकार अधिनियम 1935 रहा है। संघीय व्यवस्था, न्यायिक पालिका, राज्यपाल, आपातकालीन अधिकार, लोक सेवा आयोग और अधिकतर प्रशासनिक विवरण इसी से लिए गए हैं। संविधान के आधे से अधिक प्रावधान या तो 1935 के अधिनियम के समान है या फिर इससे मिलते जुलते हैं। अब आगे बात करते हैं तीसरी विशेषता क्या है, नम्यता एवं अनियमितता का समन्वय। देखिए हमारा जो संविधान है वो ऐसा संविधान नहीं है कि जो लिख दिया गया वो अंतरिम सच है, उसे बदला नहीं जा सकता, क्योंकि तत्कालीन परिस्थितियाँ और फिर अगर मैं बात करूँ कि किसी भी देश में हर समय परिस्थितियाँ बदलती रहती हैं, बहुत से कानून सुधारे भी जा सकते हैं, उनमें संशोधन भी किया जा सकता है। तो बिल्कुल ऐसा ही हमारा संविधान है। हमारा संविधान जैसे कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा लचीला भी नहीं है और बहुत ज़्यादा कठोर भी नहीं है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं संविधान को नम्यता और अनम्यता के दृष्टिकोण से इसलिए भी वर्गीकृत किया जाता है कि कठोर या अनम्य संविधान उसे माना जाता है जिसमें संशोधन के लिए विशेष प्रक्रिया की आवश्यकता हो। उदाहरण के लिए अमेरिकी संविधान। लचीला या नम्य संविधान वह कहलाता है जिसमें संशोधन की प्रक्रिया वही हो जैसे किसी आम कानून के निर्माण की, जैसे ब्रिटेन का संविधान। लेकिन हमारा संविधान ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कुछ उपबंधों को संसद में विशेष बहुमत से संशोधित किया जा सकता है। उदाहरणतः दोनों सदनों में उपस्थित मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत और प्रत्येक सदन में कुल सदस्यों का बहुमत। देखिए, यहाँ पे कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हमारे यहाँ जो लोकसभा या राज्यसभा है उसमें ये तय हो जाता, लोकसभा में क्या हो जाता है कि अगर दोनों पक्ष और विपक्ष एकदम बराबर से वोट दे रहा है किसी भी एक्ट या एक्ट को लेके, किसी भी संशोधन को लेके, तो उस time last time speaker vote देता है। कुछ अन्य प्रावधानों को संसद के विशेष बहुमत और कुल राज्यों के आधे से अधिक राज्यों के अनुमोदन से ही संशोधित किया जा सकता है। ठीक है, अब आगे देख सकते हैं कि एकात्मा, एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ संघीय व्यवस्था। ठीक है, भारत का संविधान संघीय सरकार की स्थापना करता है। इसमें, इसमें संघ के सभी आम लक्षण, आम लक्षण विद्यमान हैं, जैसे दो सरकार, शक्तियों का विभाजन, लिखित संविधान, संविधान की सर्वोच्चता, संविधान की कठोरता, स्वतंत्र न्यायपालिका एवं द्विसदनीय आदि। लेकिन फिर भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि फिर भी संविधान में कहीं भी संघीय शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया। हम आगे पढ़ेंगे, मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ एक पॉइंट और कि भारतीय संविधान में कहीं भी राष्ट्रीय भाषा का जिक्र नहीं है। राज्य की भाषा का जिक्र है, राष्ट्रीय भाषा का कहीं भी कोई जिक्र नहीं है। फिर भी संविधान में कहीं भी संघीय शब्द का इस्तेमाल नहीं किया गया। दूसरी ओर अनुच्छेद एक में भारत का उल्लेख राज्यों के, राज्यों के संघ के रूप में किया गया है। ठीक है, किस लिए किया गया है? राज्यों के संघ के रूप में किया गया है। इसके दो, इसके दो अभिप्राय हैं। पहला, भारतीय संघ राज्यों के बीच हुए किसी समझौते का निष्कर्ष नहीं है, और दूसरा, किसी भी राज्य को संघ से अलग होने का अधिकार नहीं है। ठीक है, देखिए संघ जो है, दिल्ली जो सेंटर गवर्नमेंट है, उससे किसी भी राज्य को अलग होने का अधिकार बिल्कुल भी नहीं है। अब बात करते हैं सरकार का संसदीय रूप। भारत में संसदीय प्रणाली की विशेषता निम्नलिखित है। अब देख सकते हैं, वास्तविक व नाम मात्र के कार्यपालकों की उपस्थिति, बहुमत वाले दल की सत्ता, विधायिका के समक्ष कार्यपालिका की संयुक्त जवाबदेही, विधायिका में मंत्रियों की सदस्यता, प्रधान या मुख्यमंत्री का नेतृत्व। प्रधान या मुख्यमंत्री का नेतृत्व की मैं बात करूं अगर, तो ये अलग-अलग जगह हो सकता है। अगर विधानसभा है तो मुख्यमंत्री और अगर लोकसभा है तो प्रधानमंत्री। निचले सदन का विघटन लोकसभा अथवा विधानसभा। ठीक, निचले सदन यानी लोकसभा को निचला सदन बोलते हैं, उच्च सदन राज्यसभा को बोलते हैं। तो निचला सदन दो भाग में विभाजित है, एक लोकसभा और एक विधानसभा। विधानसभा राज्यों के अकॉर्डिंग होती है और लोकसभा संघ या सेंट्रल के अकॉर्डिंग होती है।
अब बात करते हैं जिस प्रकार यहाँ पे संसदीय संप्रभुता एवं न्यायिक सर्वोच्चता में समन्वय, जिस प्रकार भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश प्रणाली से भिन्न है, ठीक उसी प्रकार भारत में सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक समीक्षा शक्ति अमेरिकी सर्वोच्च न्यायालय से क्या है, बहुत कम है। ऐसा इसलिए है क्योंकि अमेरिकी संविधान में विधि की नियत प्रक्रिया का प्रावधान है, जबकि भारतीय संविधान में विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ठीक, अनुच्छेद 21 का प्रावधान है। अब बात कर लेते हैं एकीकृत व स्वतंत्र न्यायपालिका क्या है। भारत की न्याय व्यवस्था में सर्वोच्च न्यायालय शीर्ष पर है, इसके नीचे राज्य स्तर पर उच्च न्यायालय है। राज्यों में उच्च न्यायालय के नीचे क्रमवार अधीनस्थ न्यायालय है, जैसे जिला अदालत व अन्य निचली अदालतें। न्यायालयों का एकल तंत्र केंद्रीय कानूनों के साथ साथ राज्य कानूनों को लागू करता है। हालांकि अमेरिका में संघीय कानूनों को संघीय न्यायपालिका और राज्य कानूनों को राज्य न्यायपालिका लागू करती है। ये सबसे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब बात करते हैं मौलिक अधिकार क्या है हमारे भाई। तो मौलिक अधिकार हमारे टोटल छः हैं, जिसमें हम देख सकते हैं संविधान के तीसरे भाग में छह मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है। ये अधिकार है समानता का अधिकार, यानी हम सब समान हैं, हम सब इक्वल हैं, चाहे किसी भी धर्म के हों, चाहे किसी भी लिंग के हों, हम सब भारतीय हैं और हम सब इक्वल हैं। स्वतंत्रता का अधिकार, ये भी सबके लिए बहुत समान है। शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, एक संपत्ति का अधिकार था जिसको हटा दिया गया है। ठीक है, तो ये हमारे छह मौलिक अधिकार हैं, इसको आपको एकदम याद हो जाने चाहिए। समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, सांस्कृतिक व शिक्षा का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। अब आगे हम चलते हैं, राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत क्या है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर के अनुसार राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत भारतीय संविधान की अनूठी विशेषता है। इनका उल्लेख संविधान के चौथे भाग में किया गया है। इन्हें मोटे तौर पर तीन वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, सामाजिक, गांधीवादी तथा उदार भौतिक। ठीक है, नीति निदेशक तत्वों का कार्य सामाजिक व आर्थिक लोकतंत्र को बढ़ावा देना है। इसका उद्देश्य भारत में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है। कल्याणकारी राज्य से क्या मतलब है भाई? तो कल्याणकारी राज्य से मतलब है कि ऐसे राज्य जहाँ पे ऐसी नीतियाँ बनाई जाएं जो गवर्नमेंट वो नीति जो भी बना रही है वो पब्लिक के हक में हो, उनके कल्याण के लिए हो। अब बात करते हैं हमारे मौलिक कर्तव्य। देखिए मौलिक अधिकार है तो मौलिक कर्तव्य भी हैं हमारे, जो हमारे देश के लिए हैं। मूल संविधान में मौलिक कर्तव्य का उल्लेख नहीं किया गया था, यानी जब हमारा संविधान बना था तो उसमें कोई भी मौलिक कर्तव्य नहीं थे। इन्हें स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के आधार पर 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से आंतरिक आपातकाल 1975 से 77 के दौरान शामिल किया गया था। 2002 के छियासवें संविधान संशोधन ने एक और मौलिक कर्तव्य को जोड़ा है। ठीक है, तो आपसे अगर क्वेश्चन किया जाता है कि क्या मौलिक कर्तव्य जब हमारा मूल संविधान बना तो उस टाइम उसमें जुड़े थे, तो बिल्कुल नहीं, इसे बयालीसवें संशोधन के दौरान स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश के तौर पे जोड़ा गया है।
अब आगे देख सकते हैं हम कि आ, हम देखते हैं कि एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है हमारा। तो इस धर्मनिरपेक्ष राज्य के लिए हमारे कुछ आ, जो विशेषताएं उनको मैं पढ़ती हुई चलती हूँ यहाँ पे और आपको समझाती हुई चलती हूँ। देखिए सारे इंपॉर्टेंट हैं तो इसलिए मैं इसको एक एक करके समझाती हूँ आपको। वर्ष 1976 के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान की प्रस्तावना में धर्मनिरपेक्ष शब्द को जोड़ा गया। देखिए धर्मनिरपेक्ष शब्द जोड़ा नहीं गया था, ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया है धर्मनिरपेक्ष शब्द। तो धर्मनिरपेक्ष का क्या मतलब होता है कि हमारा भारत किसी भी एक विशेष धर्म के लिए नहीं है, ये सभी धर्मों के लिए सामान्य है। प्रस्तावना हर भारतीय नागरिक की आस्था, पूजा अर्चना व विश्वास की स्वतंत्रता की रक्षा करती है। प्रस्तावना हमारी जो प्रियम्बल है वो क्या करती है कि जितने भी हमारे भारतीय हैं सबके धर्म, सबकी पूजा, सबकी आस्था, सबकी अर्चना को विश्वास की स्वतंत्रता की रक्षा करती है, यानी आज़ादी का पूरा अधिकार है। किसी भी व्यक्ति को कानून के समक्ष समान समझा जाएगा और उसे कानून की समान सुरक्षा प्रदान की जाएगी। ठीक है, आगे देखते हैं कि धर्म के नाम पर किसी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाएगा। सार्वजनिक सेवाओं में सभी नागरिकों को समान अवसर दिए जाएंगे। सार्वजनिक सेवाओं से क्या मतलब है कि अगर कोई वैकेंसी है, कोई गवर्नमेंट जॉब निकल रही है या गवर्नमेंट की तरफ से कोई ऐसी पॉलिसी चलाई गई है जो पब्लिक के लिए, तो ये किसी एक धर्म के लिए नहीं होगी, किसी एक कम्युनिटी के लिए नहीं होगी, बल्कि सभी के लिए होगी। हर व्यक्ति को किसी भी धर्म को अपनाने व उसके अनुसार पूजा अर्चना करने का समान अधिकार है। हर धार्मिक समूह अथवा इसके किसी भी हिस्से को अपने धार्मिक मामलों के प्रबंधन का अधिकार है। किसी भी व्यक्ति को किसी भी धर्म विशेष के प्रचार के लिए किसी प्रकार का कर देने के लिए बाध्य नहीं किया जाएगा। यानी कि कोई भी धार्मिक टैक्स नहीं लगाया जाएगा कि आप मुसलमान हो या हिंदू हो तो उसके अकॉर्डिंग आप टैक्स दो तभी आप उस धर्म में रह पाओगे, तो ऐसा कोई भी हमारे हमारे संविधान में ऐसा कोई भी क्लॉज नहीं है, ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है। और अगर कोई ऐसा करता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। किसी भी सरकारी शैक्षिक संस्थान में किसी प्रकार के धार्मिक निर्देश नहीं दिया जाएंगे। यानी कोई भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट होगा, कोई यूनिवर्सिटी होगी या कोई कॉलेज होगा या कोई स्कूल होगा, तो वो किसी एक धर्म विशेष पे नहीं होगा और वहाँ सिर्फ एक धर्म विशेष के बारे में नहीं सिखाया जाएगा। नागरिकों के किसी भी वर्ग को अपनी भाषा, लिपि अथवा संस्कृति को संरक्षित करने का पूरा अधिकार होगा। अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद के शैक्षिक संस्थानों की स्थापना करने और उन्हें संचालित करने का भी पूरा अधिकार होगा। अल्पसंख्यक कौन? तो अल्पसंख्यक भारत में हिंदू हिंदू नहीं है क्योंकि वो बहुसंख्यक कहलाते हैं क्योंकि वो ज़्यादा संख्या में। मुस्लिम, सिख, ईसाई और जैन या बौद्धिज्म या पारसी, जो भी आप कह सकते हैं, पारसी जो होते हैं, कुछ पारसी इंडियंस में भी, इंडिया में भी रह रहे हैं, तो वो भी अल्पसंख्यक की कैटेगरी में आएगा। राज्य सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता बनाने के लिए प्रयास करेगा। सभी नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता बनाने के लिए प्रयास करेगा। तो ये एक धर्मनिरपेक्ष राज्य की बात हो रही है, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, हम चलते हैं सार्वभौम वयस्क मताधिकार, यानी कि ये सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे वोट राइट्स।
वर्ष उन्नीस सौ नवासी में इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा 1988 के द्वारा मतदान करने की उम्र को इक्कीस वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया। यानी कि हमारे यहाँ मतदान करने की उम्र क्या थी? 21 वर्ष थी, लेकिन इसको घटाकर उन्नीस सौ नवासी में इकसठवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा 18 वर्ष कर दिया गया है। अब आप आगे देख सकते हैं कि एकल नागरिकता, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि भारतीय नागरिक हम कैसे रह सकते हैं। या तो हम जन्म से ही भारतीय हों। भारत में सभी नागरिकों को चाहे वो किसी भी राज्य में पैदा हुए हों या रहते हों, संपूर्ण देश में नागरिकता के समान राजनीतिक और नागरिक अधिकार प्राप्त होते हैं। आप किसी भी राज्य में रह रहे हो, लेकिन वो भारतीय राज्य है अगर, तो आप भारतीय ही हैं और उनमें कोई भेदभाव नहीं किया जाता। सभी नागरिकों के लिए एकल नागरिकता और समान अधिकारों के संवैधानिक प्रावधानों के बावजूद भारत में सांप्रदायिक दंगे, वर्ग संघर्ष, जाति, युद्ध, भाषाई विवाद और निर्जातीय विवाद होते रहते हैं। इसका अर्थ यह है कि संविधान के निर्माताओं ने एकीकृत और संगठित भारत राष्ट्र के निर्माण का जो सपना देखा था वो पूरी तरह से पूरा नहीं हो पाया है। अब आगे बात करते हैं स्वतंत्र निकाय की। तो संसद तथा राज्य विधानसभाओं भारत के राष्ट्रपति और भारत के उपराष्ट्रपति के लिए, भारत के राष्ट्रपति और भारत के उपराष्ट्रपति के लिए स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव सुनिश्चित करने हेतु निर्वाचन आयोग, राज्य और केंद्र सरकार के खातों के अंकेक्षण के लिए भारत का नियंत्रक और महालेखाकार, ये जनता के पैसे के संरक्षक होते और सरकार द्वारा किए गए खर्चों की वैधानिकता वैधानिकता और उनके उचित होने पर टिप्पणी करते हैं। संघ लोक सेवा आयोग अखिल भारतीय सेवाओं व उच्च स्तरीय केंद्रीय सेवाओं के लिए भर्ती हेतु परीक्षाओं का आयोजन करता है और अनुशासनात्मक अनुशासनात्मक मामलों में राष्ट्रपति को सलाह देता है। राज्य लोक सेवा आयोग, जिसका काम हर राज्य में राज्य सेवाओं के लिए भर्ती हेतु परीक्षाओं का आयोजन करना व अनुशासनात्मक मामलों पर राज्यपाल को सलाह देना है। ये स्वतंत्र निकाय हैं हमारे विशेषताओं में भारतीय संविधान की। अब बात कर लेते हैं हम आपातकालीन प्रावधान क्या है भाई। तो राष्ट्रीय आप, राष्ट्रीय आपातकाल, राज्य में आपातकाल और वित्तीय आपातकाल, ये तीन तरह के आपातकाल होते हैं। तो हम पढ़ते चलते हैं कि राष्ट्रीय आपातकाल क्या है। युद्ध, आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह से पैदा हुई राष्ट्रीय अशांति की व्यवस्था, ये भारत में लग चुका है। हाँ ठीक है। अब बात करते हैं राज्य में आपातकाल। राज्यों में संवैधानिक तंत्र की असफलता या केंद्र के निर्देशकों का अनुपालन करने में असफलता, ये राज्य के लिए है। अब बात करते हैं वित्तीय आपातकाल। भारत की वित्तीय स्थिरता या प्रत्यय संकट में हो तो वित्तीय आपातकाल लग सकता है। अब बात करते हैं त्रिस्तरीय सरकार क्या है। तो मूल रूप से अन्य संघीय संविधान संविधानों की तरह भारतीय संविधान में दो स्तरीय राज्य व्यवस्था, केंद्र व राज्य और संगठन के संबंध में प्रावधान तथा केंद्र एवं राज्यों की शक्तियां अंतर्विष्ट थीं। बाद में वर्ष उन्नीस सौ बानवे में तिहत्तरवें एवं चौहत्तरवें संविधान संशोधन ने तीन स्तरीय स्थानीय सरकार का प्रावधान किया, जो विश्व के किसी भी संविधान में नहीं है। अब आगे देख सकते हैं सहकारी समितियां हमारी। संतानवा संविधान संशोधन अधिनियम 2011 ने सहकारी समिति का संवैधानिक दर्जा और संरक्षण प्रदान किया। इसने सहकारी समिति गठित करने के लिए अधिकार को मौलिक अधिकार बना दिया और इसने एक नया राज्य का नीति निदेशक तत्व जोड़ा सहकारी समिति के प्रोत्साहन देने के लिए। इसने संविधान में एक नया भाग यानी कि नाइन्थ बी जो है हमारा, उस भाग में नौवें भाग में बी में जोड़ा और सहकारी समिति the co the cooperative society के अकॉर्डिंग, ठीक है, शीर्षक से इसको जोड़ा गया है। अब आगे इसमें देख सकते हैं हम कि कुछ आलोचनाएं की गई। ये मैंने आपको सेकंड चैप्टर में बताया था कि बहुत सी चीज़ें कही गई कि संविधान बहुत लंबा है, टाइम बहुत ज़्यादा लिया गया है, इसमें वकीलों का प्रभुत्व ज़्यादा रहा है, गांधी जी से इससे कोई बारे में बात नहीं की गई। तो वही पॉइंट्स कुछ यहाँ पे भी लिए गए कि उधार का संविधान है, यानी कि बहुत से देशों से लिया गया है इसमें पॉइंट्स। 1935 के अधिनियम की कार्बन कॉपी है ये, और गैर भारतीय और भारतीयता के विरोधी है ये, और गांधीवाद से काफ़ी दूर रहा है ये संविधान। तो ये काफ़ी चीज़ें और महाकाय आकार यानी कि समझने में से बहुत ज़्यादा दिक्कत हो सकती है। अब इसमें मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो भाग और अनुसूचियाँ, इनको मैं पढ़ देती हूँ जल्दी से आपके लिए। तो भाग क्या है, पहला भाग में क्या विषय है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र, दूसरे भाग में नागरिकता, तीसरे भाग में मौलिक अधिकार, ठीक है, चौथे भाग में राज्य के नीति निदेशक तत्व, और आपके चौथे ए भाग में मौलिक कर्तव्य, पांचवें भाग में संघ सरकार, कार्यपालिका, संसद, राष्ट्रपति की विधायी शक्तियां, संघ की न्यायपालिका, भारत का नियंत्रक एवं महालेख परीक्षक, तो ये सब चीजें हैं। छठे भाग में राज्य सरकारें हैं। सातवें में राज्यों से संबंधित पहली अनुसूची का यहाँ पे बात है खंड ख की। आठवें भाग में संघ राज्य क्षेत्र है, नौवें में पंचायतें हैं, और यहाँ पे नौवें में क यानी नगर पालिकाएं हैं, ठीक है। अब आगे पढ़ते हैं हम जल्दी से। नौवें खा में क्या है, तो नौवें खा में सहकारी समितियां हैं, ठीक है। नौवें खा में क्या है, तो नौवें खा में सहकारी समितियां हैं। दस में अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र है। ग्यारह में संघ और राज्य के बीच संबंध क्या है, विधायी और प्रशासनिक संबंध। बारहवें में वित्तीय संपत्ति और संविदाएं और वाद हैं, यानी ऋण लेना, वित्तीय संपत्ति के अधिकार, उस पर बात है। अब आगे देख सकते हैं तेरहवें में क्या कंडीशन है, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य एवं समागम की स्थिति। और फिर फोर्टीन पे हम देख सकते हैं कि संघ और राज्य के अधीन सेवाएं, सेवाएं और लोक सेवा आयोग इस भाग में है। फिर फोर्टीन का में हम देख सकते हैं अधिकरण। फिफ्टीन में हम निर्वाचन देख सकते हैं, हमारे चुनाव से संबंधित चीज़ें हैं। और सिक्सटीन यानी सोलह में है हम कुछ वर्गों से संबंधित विशेष प्रावधान। सेवनटीन में हमारा ये कई बार क्वेश्चन बनता है कि राज्य भाषा से संबंधित जो भी चीज़ें हैं वो किस भाग में है, तो वो भाग है आपका सेवनटीन। फिर एटीन में आपात उपबंध, और फिर हम देख सकते हैं नाइनटीन में प्रकरण, फिर ट्वेंटी में संविधान का संशोधन, फिर ट्वेंटी वन में इक्कीस में अस्थायी, संक्रमणशील और विशेष उपबंध, और फिर बाईसवां जो आखिरी भाग है, संक्षिप्त नाम, प्रारंभ हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन, ठीक है? अब हम पढ़ लेते हैं जल्दी से हमारी अनुसूचियाँ, ठीक, कि हमारी जो बारह अनुसूची उन अनुसूचियों में क्या क्या चीज़ें हैं। तो प्रथम अनुसूची में क्या है? तो प्रथम अनुसूची में राज्य के नाम एवं उनके न्यायिक क्षेत्र, संघ राज्य क्षेत्रों के नाम और उनकी सीमाएँ हैं। दूसरी अनुसूची में क्या है? तो इसमें सैलरी या भत्ते जिसे हम कह सकते हैं उसका प्रावधान है। तो किसकी किसकी सैलरी और भत्ते का प्रावधान है इसमें? तो भारत के राष्ट्रपति, भारत के राज्यपाल, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति और उपसभापति, राज्य विधानसभाओं के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, राज्य विधान परिषदों के सभापति और उपसभापति, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक। अब तीसरी अनुसूची हम पढ़ लेते हैं जल्दी से कि तीसरी अनुसूची में क्या है। आप बिल्कुल भी घबराएं नहीं, PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा जहां से आप डाउनलोड कर लेंगे। और कल हम फिर फोर्थ चैप्टर पढ़ेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। तीसरी अनुसूची में क्या है? इसमें विभिन्न उम्मीदवारों द्वारा ली जाने वाली शपथ या प्रतिज्ञा ज्ञान के प्रारूप दिए जाते हैं। देखिए, पहली अनुसूची में क्या है? राज्यों के नाम हैं। दूसरी अनुसूची में क्या है? सैलरी के बारे में किन की जो पदाधि विशेष पदाधिकार पर बैठे हैं भारत में। तीसरी अनुसूची में क्या है? तो शपथ जो ली जाती है उसके आधार पर संघ के मंत्री, संसद के लिए निर्वाचन हेतु अभ्यर्थी, संसद के सदस्य, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, राज्य मंत्री, राज्य विधानमंडल के लिए निर्वाचन के लिए अभि अभ्यर्थी, राज्य विधानमंडल के सदस्य, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, इनके बारे में। अब बात कर सकते हैं चौथी अनुसूची, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के लिए राज्यसभा में सीटों का आवंटन। पांचवी अनुसूची में क्या है? अनुसूची और जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन तथा नियंत्रण के बारे में उपबंध। छठी अनुसूची में असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध। सातवीं अनुसूची में क्या है? संघ सूची, जिसमें है आपका राज्य सूची तथा समवर्ती सूची। संघ सूची, राज्य सूची क्या है कि कुछ विशेष काम संघ के लिए है यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए, कुछ विशेष काम राज्य के लिए है जो स्टेट गवर्नमेंट होगी। लेकिन समवर्ती सूची के अकॉर्डिंग ये है कि दोनों को मिला जुला के जो काम करने पड़ते हैं, यानी कि दोनों को मिल के जहाँ पे काम करना है वो समवर्ती सूची में आएगा। आठवीं अनुसूची क्या है? संविधान द्वारा मान्यता प्राप्त भाषाएं क्या क्या है। ये टोटल मूल रूप से चौदह थी मगर फिलहाल बाईस है, यानी कि जब हमारा संविधान बना उसमें चौदह भाषाएं थी लेकिन अब बाईस है। इसमें असमिया, बांग्ला, बोडो, डोगरी, गुजराती, हिंदी, कन्नड़, कश्मीरी, कोंकणी, मैथिली, मलयालम, मणिपुरी, मराठी, नेपाली, ओडिया, पंजाबी, संस्कृत, संथाली, सिंधी, तमिल, तेलुगु तथा उर्दू सिंधी भाषा को उन्नीस सौ सड़सठ के इक्कीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था। कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली को उन्नीस सौ बानवे के इकहत्तरवें संशोधन अधिनियम द्वारा और बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली को 2003 के बानवे संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया था। उड़िया का नाम बदलकर 2011 में ओडिया कर दिया गया था, ठीक है। अब चलिए पढ़ते हैं हम नौवीं अनुसूची जो क्या है हमारी, तो भू सुधारों और जमींदारी प्रणाली के उन्मूलन से संबंधित राज्य विधानमंडलों और अन्य मामलों से संबंधित संसद के अधिनियम और विनियम इस सूची में आते हैं। अब बात करते हैं दसवीं अनुसूची, दल बदल के आधार पर संसद और विधानसभा के सदस्य की निहितता के बारे में उपबंध है। ग्यारहवीं अनुसूची क्या है, तो ये गांव के लिए और बारहवीं शहरों के लिए। तो गांव और शहरों में क्या हम पढ़ सकते हैं, देखिए ग्यारहवीं अनुसूची पंचायत की शक्तियां, प्राधिकार व जिम्मेदारियां, और इसमें चौबीस, उनतीस और उनतीस विषय हैं। इस अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ा गया था, यानी ये पहले नहीं था मूल रूप से। फिर देख सकते हैं बारहवीं अनुसूची मूल रूप से कितने अनुसूचियां थी जब हमारा संविधान बना, ये मैंने पहले ही बताया, टोटल आठ थी और अब बारह है। ठीक, बारहवीं अनुसूची क्या है, नगर पालिकाओं की शक्तियां, प्राधिकार व जिम्मेदारियां, इसमें अट्ठारह विषय हैं। इस अनुसूची को चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा जोड़ा गया है। नेक्स्ट चैप्टर हम कल पढ़ेंगे। Thank you दोस्तों।